Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका Cooking Passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक न्यू रेसिपी के साथ आ गई हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
आज मैं आपके साथ सूजी से बना हुआ cake recipe शेयर करूंगी जो बहुत ही अमेजिंग लगेगा आपको। आप बेकरी वाला महंगा cake और अवन में बने हुए cake का टेस्ट भूल जाएंगे जब इसको ट्राई करेंगे। और मैंने पौन कप सूजी ली है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है आपको मोटी या बारीक लेनी है, क्योंकि हम इसको जिस तरह बनाएंगे वो टेक्सचर इसका बैलेंस में आ जाएगा। तो आप ट्राई ज़रूर करना और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और मैं आपको फुल मेजर के साथ बताऊंगी जिससे आपका ये cake recipe इतना अमेजिंग बनेगी, इतना फ्लफी और सुपर सॉफ्ट बनेगा कि रियली फ्रेंड्स आप इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे। तो आप चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और ये मैंने दही लिया, फ्रेश दही का ही यूज़ करना, आपको खट्टे दही का यूज़ नहीं करना। अभी मैं मेजर के साथ ही बताऊंगी, मैंने अभी मेजर नहीं किया है इंग्रेडिएंट्स को। और मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लिया है, आपको स्मेल वाले ऑयल का यूज नहीं करना है, जैसे मस्टर्ड ऑयल। और ये मैंने एक इनो सैसे लिया, अगर आपके पास ना हो तो आप बेकिंग पाउडर का भी यूज कर सकते हैं, बट मैं आपको बिल्कुल बेसिक तरीके से बताऊंगी। थोड़ी सी मैंने टूटी फ्रूटी ली है और ये मैंने रेगुलर मिल्क लिया है। ये रूम टेम्परेचर पे बॉयल मिल्क है, ऐसा नहीं आपको फुल फैट मिल्क चाहिए, जो आप रेगुलर यूज करते हो उसी का यूज कर सकते हो। थोड़ा सा मैंने ये इलायची के दाने निकाल कर लिए हैं। अगर आप के पास वनीला एसेंस हो तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं फ्लेवर के लिए, बट मैं इसका ही यूज करूँगी क्योंकि मैं बिल्कुल बेसिक तरीके से आपको बता रही हूँ। और मैंने ये देखिए कप लिए हैं अलग अलग मेजर से, मैं आप, आपको मेजर बताती हूँ। ये मैंने छोटा कप लिया है, उसका हाफ क्वांटिटी मैंने चीनी ली है, बट आप मीठा अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आप लाइक करते हैं मीठा खाना। और अब उसमें ही हम इलायची के दानों को डाल देंगे और सबसे पहले हम इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए इसे पाउडर फॉर्म में हो गया है। और आप मेजर का पूरा ध्यान रखना, इसीलिए वीडियो को स्किप मत करना, पूरा वॉच करना। और उससे भी छोटे कप से मैंने दही लिया है जिससे मैंने चीनी को ऐड किया है। ऐसा समझिए जैसे कप का वन फोर्थ मैंने दही लिया है और ये मैंने टू टेबल स्पून जितना रिफाइंड ऑयल लिया है। इसमें टू टेबल स्पून जितना मेजर करके आता है। और मैंने छोटे कप से ये हाफ कप से भी कम मिल्क लिया है। अब इसको हम फिर से ग्राइंड करेंगे और ये देखिए आप बेटर को देख कर गेस कर सकते हैं कि इतना थिक ही बेटर होना चाहिए, तभी आपका cake परफेक्ट बनेगा। आप मेजर का पूरा ध्यान रखें। आप किसी कटोरी या कप को सेट कर लें, गैस को ऑन करके मैंने कुकर को रखा है। आप किसी भी एल्युमिनियम बर्तन के भगोने को ले सकते हैं जो भारी हो, या आप किसी आयरन के बर्तन को ले सकते हैं जैसे कढ़ाई, बट वो भारी ही होनी चाहिए। और मैंने बीच में स्टैंड रख दिया, अगर आपके पास कोई कटोरी हो पुरानी तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं, उल्टा करके रख दें। और मैंने इसमें से गैसकिट और बिशल को निकाल दिया है।
सीटी को हम नहीं लगाएँगे और इसको मैंने ऐसे ही कवर कर दिया और उसको 10 मिनट के लिए हम प्री हीट करेंगे लो फ्लेम पे और मैंने इसे 10 मिनट के लिए ही रेस्ट पे रखा है। इतने प्री हीट होगा, इतने ये सेट हो जाएगा फूल कर सूजी। और देखिए मैंने ग्रीस कर लिया है, हम इसमें ही बनाएँगे। और मैंने बटर पेपर लगाया, उसके ऊपर से भी ग्रीस किया। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप ऑयल लगाने के बाद थोड़ा सा मैदा या आटा डस्ट कर दे, तब भी ईजिली निकल आएगा। और 10 मिनट के रेस्ट के बाद अब इसमें हम इनो को डाल देंगे और टू टीस्पून जितना मैंने इसमें मिल्क डाला है और इसको मिक्स कर देंगे जिससे ये एक्टिवेट हो जाए। आपको पानी का यूज़ नहीं करना है। और एक ही डायरेक्शन में इसको हम थोड़ा सा फेंट लेंगे जिससे फ्लफी हो जाएगा तो बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा और मॉइस्ट बनेगा cake हमारा। अगर आप इसको अवन में बनाएँ तो 180 डिग्री पे आप इसे 30 से 35 मिनट के लिए बेक कर सकते हैं। अवन में भी बन जाएगा ईजिली। और अब इसको हम डाल देंगे, थोड़ा सा मैंने टैप कर दिया है। आप थोड़ा सा जगह ज़रूर छोड़ें क्योंकि जब ये बेक होगा ऊपर आ जाएगा। और फ्रेंड्स हाँ, आपको हम बता देते हैं, थोड़ा सा मेरा बैटर पतला लग रहा था मुझे, तो मैंने उसमें फोर टेबल स्पून जितना सूजी और ऐड किया था। थिक बैटर ही को ही रखना है। और देखिए प्री हीट हो गया है हमारा कुकर। अब इसमें हम रख देंगे। आपको आसानी से ही ये प्रोसेस करना है, आपको हैंड को नहीं टच करना है कुकर में। और इसको कवर कर देंगे और हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे 40 से 45 मिनट इसको बेक होने देंगे। फ्रेंड्स ये आपके बर्तन पे भी डिपेंड करता है और, और गैस के फ्लेम पे भी कि कितना टाइम लगेगा, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बट मैं मैक्सिमम बता देती हूँ 45 से 50 मिनट आप इसको बेक करें ज़रूर। और अब आप इसे 20 से 25 मिनट पे एक बार चेक कर लें स्टिक डालकर, और बार बार ना खोलें, नहीं तो आपका cake बीच से बेक होने में प्रॉब्लम होगी। बस एक बार ज़्यादा से ज़्यादा खोलें। और फ्रेंड्स मैंने इसे थोड़ी देर बाद खोला है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जो हम ड्राई फ्रूट या टूटी फ्रूटी डालते हैं ये बेक होने पे अंदर चले जाते हैं, तो मैंने दोबारा से डाल दिए हैं। आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं अगर आपको ड्राई फ्रूट का फ्लेवर पसंद है। और देखिए मैंने इसे 40 मिनट बाद खोला, एक बार चेक कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स अभी बीच में थोड़ा सा बेक सही से नहीं हुआ, बट साइड से बेक हो गया है, तो इसको भी हम पाँच से दस मिनट के लिए और बेक करेंगे। बट आप इसे 45 से 50 मिनट से कम बेक ना करें और अपने हिसाब से आप इसको चेक करके ही निकालें। देखिए मैंने निकाल लिया है, मुझे 50 मिनट लगा है समथिंग। और इसे ठंडा होने देंगे कम्प्लीटली, उसके बाद हम इसको डिमोल्ड करके निकाल कर आपको दिखाते हैं। पहले हम नाइफ से इसके किनारे ऐसे निकाल देंगे। फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा ही वॉच करना, जिससे आप ट्राई करें तो आपका रेसिपी परफेक्ट तरीके से बन पाए, फेल ना हो। और देखिए ऐसे प्लेट पर रखकर इसको हम टैप करेंगे और आसानी से इसको हम निकाल लेंगे cake टिन को। ये देखिए सुपर कितना देखने में औसम बना है। रियली फ्रेंड्स, आप इसको ऐसे अगर आप रखेंगे तो ऊपर से इसको आप डेकोरेट कर सकते हैं, जैसे मार्केट वाला cake होता है, अपने अकॉर्डिंग जैसे भी आप इसे डेकोरेट करना चाहें, बिल्कुल मार्केट वाला जैसा ही आपको टेस्ट लगेगा। मैं आपको ऐसे दिखा रही हूँ ये सिर्फ डेमो के लिए कि आप ऐसे ही कुछ भी आप करके इस पर डेकोरेट कर सकते हैं, व्हिप क्रीम लगाकर या चॉकलेटी सिरप लगाकर, जैसे भी आप इसे कर। बे, मेरी बेटी ने फ्रेंड्स बोला सिरप रखा था तो उसको मम्मी आप लगा दीजिए, मैंने इसलिए लगाया सिर्फ आपको दिखाने के लिए भी, और उसे पसंद है ये चॉकलेटी सिरप। बट मैं भी आपको इसको फ्रंट से ही दिखाऊंगी जैसे मैंने बनाया। ये देखिए कितना औसम बना है। रियली फ्रेंड्स, मुझे तो देख कर ही मुँह में पानी को, और इतनी अच्छी इसकी स्मेल भी आ रही है, बिल्कुल जो मैंने इलायची कट फ्लेवर के लिए मैंने डाला था। ये देखिए मैंने कट किया तो इतना स्पॉन्जी है। ये देखिए अभी आपको मैं दिखाती हूँ प्रेस करके कितना स्पॉन्जी। ये देखिए बिल्कुल रुई जैसा नरम सुपर सॉफ्ट, मुँह में रखते ही घुल जाने वाला टेक्सचर है इसका। रियली फ्रेंड्स, आप ट्राई करेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। और मैं चलो पहले से भी Christmas special plum cake recipe भी अपलोड है, आप चेकआउट जरूर करना। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप वहां से भी देखकर ट्राई करना और फीडबैक मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और रेसिपी अच्छी लगे तो अपनी फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर करना और लाइक कमेंट भी करना। चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत मोटिवेशन है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब को सपोर्ट करें फ्रेंड्स। आपके सब्सक्राइब करके मोटिवेट करने से ही मुझे बहुत ज़्यादा हिम्मत मिलती है, मैं आपके साथ कनेक्ट रहती हूँ और अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करती हूँ, जिससे आप मुझे मोटिवेट करें कमेंट और लाइक के थ्रू, और आप सब्सक्राइब करके मोटिवेट करें प्लीज़। अगर चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching my video. Love you too family.